आज हम लोग डिस्कस करेंगे top twenty most important questions के बारे में ओके जो कि स्कॉलर फर्स्ट चॉइस है और Book With Teachers पे भी अवेलेबल है। सो यहाँ पे ये जो मैं टॉप Top-20 questions जो हर एक सब्जेक्ट का लेके आया हूँ वो स्पेशली फॉर ओल्ड सिलेबस वालों के लिए, जिनका अभी exams आने वाला है। तो यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे कि क्वेश्चंस किस तरीके से आपको exam में पूछ सकते हैं, क्योंकि कैसा होता है कि हमेशा क्वेश्चंस हम जितना बेटर जानेंगे समझेंगे उतना ही प्रॉपर आंसर लिख पाएंगे। ओके, सो क्वेश्चन जानना और समझना बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, और क्वेश्चन बिना जाने आप कोई भी आंसर प्रॉपरली लिख नहीं पाओगे। तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरीके से आपको क्वेश्चन को एक्चुअल में रीड करना है और किस तरीके से आंसर को प्रिपेयर करना है। क्लियर है? तो सबसे पहले जो आपको सब्जेक्ट दिया है वो pharmaceutics 1 दिया है, जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें सबसे पहला क्वेश्चन आपको दिया है question number 1, explain the continuous extraction with help of neat and label diagram. Okay, तो यहाँ पे आपको सबसे पहले स्टार्ट क्या करना है, आपको सबसे पहले definition लिखना है about continuous extraction process. Okay, आपको एक्सट्रैक्शन प्रोसेस का कंप्लीटली आपको इसमें definition लिखना है, और इस एक्सट्रैक्शन प्रोसेस को हम लोग सॉक्लेट अपरेटस भी बोलते हैं। ओके, तो ये सॉक्लेट अपरेटस आपको प्रिपेयर करना है जिसमें से हम कंप्लीट एक्सट्रैक्शन करते हैं from a, from a drug और मटेरियल, जिससे uh, हम लोग को कि केमिकल्स डेवलप होते हैं। ओके, इन द सॉल्यूशन। तो यहाँ पे हम लोग एक्सप्लेन करें कम्प्लीटली इसका diagram. ओके, उसका कंस्ट्रक्शन बनाएंगे, वर्किंग करेंगे और उसका diagram से ऑब्जर्वेशन से हम लोग कंप्लीट उसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस भी लिखेंगे। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर 1 था जिसमें हम लोग एक्सट्रैक्शन कर रहे थे क्रूड ड्रग का, इनपुटिंग सराउंडिंग सॉल्वेंट, ओके, उनके ऊपर, और हम कम्प्लीटली एक्सट्रैक्शन हम लोग को उसमें मिल रहा था। ओके, सो ये था आपका क्वेश्चन नंबर 1 जो एक एक्सट्रैक्शन के ऊपर बेस्ड था, जो आपको exam में आएगा। सेकंड क्वेश्चन आपको दिया है write brief the history and monograph of Indian pharmacopoeia. तो यहाँ पे आपको हिस्ट्री लिखनी है सबसे पहले इंडियन फार्माकोपिया की, कि इंडियन फार्माकोपिया कब डेवलप हुआ था, चोपड़ा कमेटी कब आया था, एडिशंस कब आए थे। तो ये सारी चीज़ें आपको इसमें इनपुट करनी है हिस्ट्री के अंदर। और आपको मोनोग्राफ के बारे में भी बताना है कि कितने मोनोग्राफ उसमें आए थे इनिशियली स्टार्टिंग में जब फर्स्ट इंडियन फार्माकोपिया आया था, और धीरे धीरे कैसे डेवलपमेंट हुए इंडियन फार्माकोपिया, जैसे जैसे एडिशंस आए वैसे वैसे कितने मोनोग्राफ ऐड होते गए, कितने ड्रग कंपोनेंट ऐड होते गए, कितने कंपाउंड्स ऐड होते गए, जो कि आज भी ऑफिशियल कंपाउंड्स के तौर पर हम लोग देखते हैं। ओके, तो क्वेश्चन नंबर 2 में आपको ब्रीफ नोट लिखना है। ओके, जिसमें आपको हिस्ट्री लिखोगे और मोनोग्राफ के बारे में लिखोगे। आप मोनोग्राफ 2 या 3 भी लिख दोगे तो भी चलेगा। मोनोग्राफ में आप डिस्क्रिप्शन लिखना आपको कोई भी कंपाउंड का, ऑफिशियल कंपाउंड का, उसका टाइटल क्या है, सब टाइटल क्या है, मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या है, मॉलिक्यूलर वेट क्या है, उसका सॉल्युबिलिटी क्या है। तो everything you have to write in the monograph. और हिस्ट्री में आपको कंप्लीटली बताना है कि इंडियन फार्माकोपिया कब डेवलप हुआ। क्वेश्चन नंबर 3 में देखो आपको दिया है Explain the various excipients used in formulation of tablet and B part भी आपको साथ में दिया है, write a note on quality control test for tablets. Okay, तो यहाँ पे सबसे पहला जो क्वेश्चन दिया है एक्सप्लेन करना आपको various excipients use in formulation of tablet. जब भी आप टैबलेट प्रिपेयर करते हो, ओके, तो टैबलेट प्रिपेयर करते टाइम आप उसके साथ में और कौन से ऐसे, अ, नॉन मेडिकामेंट सब्सटेंस डालते हो जो कि फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में प्रेजेंट है। तो यहाँ पे हम लोग टैबलेट के साथ जो, अ, कंपोनेंट्स डालते हैं जैसे कि binders, lubricant, fillers, disintegrants, surfactants, emulsifying agent, preservatives, ये सारे कंपोनेंट्स हम लोग इनपुट करते हैं टैबलेट के अंदर और यहाँ पे ये हेल्पिंग एजेंट के जैसा काम करते हैं, okay, for making the formulation of the tablet. तो क्वेश्चन नंबर, अ, थ्री के ए के पार्ट में आपको ये सारी चीज़ें इनपुट करनी है, एक्सप्लेन करनी है। सेकंड बी दिया write a note on quality control test for tablet. Tablet अच्छी तरीके से मार्केट में प्लेस हो, इसके वजह से हम लोग क्वालिटी कंट्रोल टेस्ट पास करते हैं, ओके। अ, जैसे कि वो कहीं पे, अ, अगर ट्रांसपोर्टेशन का टाइम ब्रेक ना हो जाए, ओके, प्रोडक्शन के टाइम पे ब्रेक ना हो जाए, ओके, और उसका, अ, बॉडी के अंदर जाने के बाद उसका प्रॉपरली उसका डिसोल्यूशन हो, ओके, डिसइंटीग्रेशन हो उस टैबलेट का, तो सारे टेस्ट हम लोग परफॉर्म करते हैं। इसमें वेट वेरिएशन टेस्ट भी आते हैं, वेरिएबिलिटी टेस्ट आता है, ओके, पी फाइजर टेस्ट आता है, हार्डनेस उसका चेक करते हैं पी फाइजर टेस्ट से, सॉल्युबिलिटी टेस्ट आता है, डिसोल्यूशन टेस्ट आता है, देन डिसइंटीग्रेटिंग टेस्ट आता है। तो ये सारे टेस्ट आपको इसमें इनपुट करने हैं, अ, क्वेश्चन नंबर थ्री के बी, बी पार्ट में, ओके। और जब भी आप क्वेश्चन लिखोगे तो प्रॉपर आप उसमें पहले सबसे पहले क्वालिटी कंट्रोल टेस्ट के फॉर टैबलेट में कौन से कौन से मेथड्स आ रहे हैं, ओके, क्वालिटी कंट्रोल टेस्ट करने के, वो सारे पहले आप एक एक करके लिखिए, ओके, देन उसको एक एक करके आप एक्सप्लेन करिए, तो ये आपके लिए बेटर रहेगा आप जब भी इसको अटेम्प्ट करोगे क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर फोर आपको दिया define sterilization, classify method, write a note on autoclave and hot air oven. तो क्वेश्चन नंबर फोर आपको दिया है कि, अ, स्टरलाइजेशन मेथड क्या है, ओके, आपको डिफाइन करना है कि what do you mean by sterilization method and, uh, what do you mean by sterilization, उसका क्लासिफिकेशन आपको बताना है प्रॉपरली, और उसी का एक दो पार्ट आपको दिए गए जिसके बारे में आपको नोट लिखना है, ऑटोक्लेव और हॉट एयर ओवन। तो यहाँ पे देखते हैं कि स्टरलाइजेशन क्या है। Sterilization is nothing but where we killing the micro organism and the spores, okay, micro organism उसके स्पोर्स को हम किल करते हैं to free from any, uh, foreign particles on the equipment और एनी सब्सटेंस। कोई भी सब्सटेंस होगा आपका, कोई भी इक्विपमेंट आपका फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में प्रेजेंट होगा, तो हम नहीं चाहेंगे कि उसके ऊपर माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो। तो बिफोर यूजिंग दैट मटेरियल, हम वो मटेरियल यूज़ करने से पहले हम लोग क्या करते हैं, उसका स्टरलाइजेशन करवाते हैं। क्लियर है? तो ये आपका डेफिनेशन था। और क्लासिफिकेशन में आप इनपुट करोगे कि इसका क्लासिफिकेशन कैसा है, जैसे इसमें फिजिकल मेथड आते हैं, केमिकल मेथड आते हैं, ओके, तो फिजिकल मेथड में आपने देखा रहेगा थर्मल हम लोग, अ, मेथड यूज़ करते हैं, रेडिएशन यूज़ करते हैं, देन फिल्ट्रेशन मेथड यूज़ करते हैं, ओके, और ड्राई हीट, अ, यूज़ करते हैं, मॉइस्ट हीट यूज़ करते हैं, गामा रेडिएशन यूज़ करते हैं for sterilization purpose, for killing micro organism, okay. तो ये सारी चीज़ें आप क्लासिफिकेशन में इनपुट करना है, ओके। क्लासिफिकेशन में फिजिकल मेथड और केमिकल मेथड अधिकतर आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा। वही जब नोट पूछा ऑटोक्लेव और हॉट एयर ओवन का, ये सब, अ, जो ऑटोक्लेव और हॉट एयर ओवन ये सब, अ, इक्विपमेंट्स है, इसमें हम लोग, अ, स्टरलाइजेशन करवाते हैं कोई भी प्रोडक्ट का, ओके। सो यहाँ पे हम लोग जो ऑटोक्लेव और हॉट एयर ओवन में करा रहे हैं, they are depending upon the dry heat and moist heat. और ड्राई हीट और मॉइस्ट हीट हम लोग इनपुट करते हैं। ऑटोक्लेव में हम लोग मॉइस्ट हीट स्टीम करवाते हैं, ओके, और मॉइस्ट हीट प्रोवाइड करते हैं। हॉट एयर ओवन में ड्राई हीट हम लोग प्रोवाइड करते हैं फॉर स्टरलाइजेशन पर्पस। तो ये सारी चीज़ें आपको नोट, अ, डायग्राम के साथ properly neat and label diagram के साथ उसका कंस्ट्रक्शन और उसका वर्किंग आपको बताना है नोट में। देखो आपको नोट का कोई भी क्वेश्चन आएगा तो उसमें आपको डायग्राम और आप उसमें इनपुट कर सकते हो उसका कंस्ट्रक्शन है वर्किंग। क्वेश्चन नंबर फाइव आपको दिया है define distillation, explain fractional and, uh, steam distillation आपको पूछा है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि डिस्टिलेशन क्या है। Distillation is nothing but an separation method, ठीक है। एक सेपरेशन कराते हैं हम लोग, अ, कोई भी स्टेज को, जैसे कि लिक्विड, दो इमिसिबल लिक्विड है या दो लिक्विड प्रेजेंट है तो उनको अगर सेपरेशन कराना हो तो हम लोग डिस्टिलेशन कराते हैं बाय गिविंग हीट, हीट देके उसको सेपरेशन करवाते हैं। तो वही आपको दो मेथड दिए हुए हैं, फ्रैक्शनल एंड स्टीम डिस्टिलेशन। अब स्टीम डिस्टिलेशन में होता क्या है कि इधर हीट सेंसिटिव कंपोनेंट जो भी आएंगे वो हम स्टीम से हम लोग इम-, अ, डिस्टिलेशन करवाते हैं। और वही जब फ्रैक्शनल की बात आएगी तो ये हम लोग जो सेपरेशन करवाते हैं हाइड्रोकार्बन का सेपरेशन कराते हैं फ्रॉम क्रूड ऑयल। कोई भी क्रूड ऑयल होगा उसमें से हाइड्रोकार्बन का सेपरेशन कराना होगा तो हम लोग वहाँ पे फ्रैक्शनल और फ्रैक्शंस के फॉर्म में हम उसे सेपरेशन करवाते हैं, ओके। तो distillation process is nothing but separating any liquid, अ, जो दो टाइप के लिक्विड होंगे जिनका बॉइलिंग पॉइंट अलग-अलग होगा उनको सेपरेशन कराना होगा तो हम डिस्टिलेशन मेथड यूज़ करते हैं, ओके। ये तो आपका क्वेश्चन नंबर फाइव जिसमें आपको डेफिनेशन लिखना है और उसको एक्सप्लेन करना है फ्रैक्शनल और स्टीम डिस्टिलेशन को properly, uh, with advantages and disadvantages और इसका पर्पस क्या है, वो सारी चीज़ें आपको इसमें मेंशन करनी है क्वेश्चन नंबर फाइव में। क्वेश्चन नंबर सिक्स जो आपको दिया है वो डिफाइन डोसेज फॉर्म दिया है, क्लासीफाई विद एग्जांपल, बहुत ईजी क्वेश्चन है ये, ओके। तो हर एक का एक सिस्टम होता है, कोई भी, अ, कोई भी चीज़ को अगर हम लोग प्रिपेयर करते हैं तो यहाँ पर डोसेज फॉर्म में एक तरीके का सिस्टम है, एक तरीके से क्लासिफिकेशन है प्रॉपर कि आप किसी चीज़ का अगर कोई फॉर्मुलेशन बना रहे हो, ओके, अ, डोसेज फॉर्म में, तो जैसे कि डोसेज फॉर्म के जो, अ, अ, एक्चुअली डेफिनेशन है तो इसमें मेडिकामेंट और नॉन मेडिकामेंट का दोनों का इनपुट होता है डोसेज फॉर्म में। और यहाँ पे जब क्लासिफिकेशन आप देखते हो डोसेज फॉर्म का तो क्लासिफिकेशन में आप देखोगे कि सॉलिड डोसेज फॉर्म क्या है, सेमी सॉलिड डोसेज फॉर्म क्या है, ओके, लिक्विड डोसेज फॉर्म क्या है। तो लिक्विड डोसेज में भी दो पार्ट है, मोनोबेसिक और, डायबेसिक। तो यहाँ पे आप देखोगे कि वेरियस प्रोसेस है जहाँ पे हम लोग फॉर्मुलेशंस प्रिपेयर करते हैं on the basis of this dosage form. तो डोसेस फॉर्म में आप ये सारी चीज़ें देखते हुए किस तरीके से कौन से कौन से डोसेस फॉर्म अवेलेबल है मार्केट में, क्योंकि आज भी हर एक मॉलिक्यूल के लिए preparation की जाती है। ओके, तो आपको डोसेस फॉर्म का प्रॉपर डेफिनेशन देना है, इसमें क्लासिफिकेशन उसके एग्जांपल्स आपको बताने क्लियरली कि सॉलिड डोसेस फॉर्म के क्या एग्जांपल है, जैसे कि टैबलेट और capsule. Okay, liquid dosage form का आप देख सकते हो कि उसमें सस्पेंशन, इमल्शन, देन सिरप्स आती है। ओके, तो सेमी सॉलिड डोसेस में पेस्ट आता है। तो ये सारी चीज़ें आपको क्लासीफाई करनी है properly with example question number six में। क्वेश्चन नंबर सेवन में देखो आपको दिया describe the preparation for water of water for injection in Indian pharmacopoeia. तो यहाँ पे या preparation आपको लिखना है वाटर फॉर इंजेक्शन के ऊपर। तो यहाँ पे आप वाटर फॉर इंजेक्शन होता क्या है, आपने मार्केट में देखा रहेगा कि डिस्टिल वाटर प्रेजेंट होते हैं। ओके, जो कि वाटर फॉर इंजेक्शन प्रिपेयर करते हैं। फॉर एज ए सस्पेंशन में भी आपने देखा होगा कि पाउडर फॉर्म में होता है, देन वी उसके अंदर हम डिस्टिल वाटर डालते हैं, that is nothing but water for injection purpose. Okay, तो डिस्टिल वाटर भी एक टाइप है, आप देखोगे कि वहाँ पे हम लोग डीक्लोरिनेटेड करते हैं। ओके, डीक्लोरिनेट करते हैं by hydrocarb by carbons. Okay, dechlorinate by carbon करते हैं हम लोग, जिसमें एंड में आपको एच सी एल और कार्बन मोनोऑक्साइड प्रिपेयर्ड होगा। तो वाटर फॉर इंजेक्शन में आप देखते हुए किस तरीके से हम लोग डीक्लोरिनेशन कर रहे हैं, मतलब क्लोराइड ग्रुप को हम हटा रहे हैं वहाँ से कम्प्लीटली। ओके, कार्बन की हेल्प से, और वहाँ पे आप देखते हो कि एंड में आपका एच सी एल और कार्बन मोनोऑक्साइड preparation होता है। वही आपको सब मेंशन करना है पूरा का पूरा preparation of water for injection में, और इसके साथ में आपको उसका diagram भी बनाना है। क्वेश्चन नंबर एट में देखोगे कि दिया आपको write a note on working of fluids bed dryer. Okay, fluids bed dryer में आप देखोगे किस तरीके से आप कम्प्लीटली एक सॉलिड मटेरियल से आप किस तरीके से कम्प्लीटली उसको ड्राई कर रहे हो। Okay, with the method of removal of liquid. Okay, तो यहाँ पे आप क्रूड ड्रग को इनपुट कर देते हो कम्प्लीटली एक कंपोनेंट में। ओके, एक मशीन में, तो वहाँ पे आप देखोगे किस तरीके से हम लोग ड्राई कर रहे हैं कम्प्लीटली कोई भी सॉलिड मटेरियल को, जिससे लिक्विड इवापोरेट हो रहा है। तो वही एक आपका एक पूरा फ्लूइड्स बेड ड्रायर है। आप diagram आप देखोगे तो diagram के बेसिस पर आप उसका वर्किंग और कंस्ट्रक्शन ड्रॉ कर सकते हो। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर एट, जो कि फ्लूइड्स बेड ड्रायर बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पूछता है exam में। क्वेश्चन नंबर नाइन आपको दिया give the construction and working of ball mill and hammer mill. अभी यहाँ पे एक अनदर क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है, साइज सेपरेशन के ऊपर ही आपको क्वेश्चन पूछा गया है, ball mill and hammer mill. तो ये ball mill and hammer mill क्या है, hammer mill and ball mill is nothing but they are two groups, जिसमें आप देखोगे किस तरीके से हम लोग साइज सेपरेशन कर रहे हैं ऑफ वेरियस मटेरियल्स। ओके, जो जितने भी आपको कोर्स पाउडर दिख रहे हैं उनको हम किस तरीके से कोर्स मटेरियल दिख रहे हैं या कोर्स कंपोनेंट्स दिख रहे हैं, तो उसको हम लोग किस तरीके से छोटे-छोटे पार्टिकल साइज में हम लोग कन्वर्ट कर रहे हैं with the help of ball mill and hammer mill. Ball mill में हम लेते हैं एक सिलेंड्रिकल वेसल में हम लोग देखते हैं कि किस तरीके से हम लोग उसमें मेटल्स की बॉल्स रोटेट करवाते हैं। ओके, और वहाँ पे इनपुट करवाते हैं ऑन any particle, तो वहाँ पे पार्टिकल का साइज़ रिड्यूस होता है with the help of that ball mill. Okay, so यहाँ पे बॉल मिल से आप देख रहे हो कम्प्लीटली साइज रिडक्शन हो रहा है। uh, कोई भी uh, uh, कोई भी बड़े बड़े पार्टिकल्स हो गए वो छोटे छोटे पार्टिकल्स में कन्वर्ट हो गए। तो ये इम्पैक्ट के ऊपर बेस्ड है, इसका प्रिंसिपल आप देखोगे तो भी इम्पैक्ट के ऊपर लाया करता है। हैमर मिल भी वहीं पे ही इम्पैक्ट के ऊपर ही लाया करता है, लेकिन यहाँ पे हैमर मिल में आप देखोगे कि ये, ये भी एक प्रोसेस है रिड्यूसिंग साइज का पार्टिकल बाय हैमर। हैमर हम लोग एक हैमर इनपुट करते हैं कोई भी पार्टिकल के ऊपर, बड़े पार्टिकल्स हो गए तो वहाँ पे एक इम्पैक्ट आपको दिखेगा। तो इम्पैक्ट की वजह से आप पार्टिकल साइज़ को छोटे छोटे पार्टिकल साइज़ में आप उधर ऑब्जर्व करोगे। तो इसका भी आपको diagram बनाना है बॉल मिल का और हैमर मिल का, प्रॉपरली कंस्ट्रक्शन करना है उसका और वर्किंग करना है एग्जाम में। क्वेश्चन नंबर टेन आपको दिया है write a note on aerosol container. Aerosol container के बारे में आपको बताना है कि एरोजोल्स क्या होते हैं। ओके, तो एरोजोल्स में आपको बता दूं कि क्या होता है, जो मार्केट में आपने देखे रहेंगे जितने भी परफ्यूम आते हैं, ओके, जितने भी रूम स्प्रे आते हैं, तो they are nothing but aerosol, जो स्टील स्टेनलेस स्टील कंटेनर में आपको देखे हुए रखे, जो प्रोपेलेंट अंदर और ड्रग कंटेंट अंदर ही प्रेजेंट होता है। तो वहाँ पे एक आ, हम एरोजोल का आपको उधर उस कंटेनर के बारे में बताना है कि एरोजोल कंटेनर कैसे होते हैं। ओके, उनके बारे में बताना है किस तरीके से हम लोग वहाँ से ड्रग मेडिकामेंट हम लोग इनपुट कर सकते हैं, या फिर कोई ऐसा आप वैसे जैसे देखोगे आप लोग बहुत सारे फ्लेवर फ्लेवर जो रूम स्प्रे होते हैं, ओके, सो उसमें आप लोग वॉलेटाइल ऑयल भी इसमें इनपुट करते हो बहुत एरोजोल कंटेनर में। ओके, स्टोर रहता है एरोजोल कंटेनर में वॉलेटाइल ऑयल, तो यहाँ पे एरोजोल के ऊपर भी आप डिस्कशन कर सकते हो। तो ये था आपका write note on aerosol container. Question number eleven आपको दिया है define percolation and describe in the percolation process. तो यहाँ पर परकुलेशन को आपको बताना है कि परकुलेशन क्या होता है और आपको उसका डिस्क्रिप्शन देना है कि परकुलेशन प्रोसेस क्या होता है। तो यहाँ पे डेफिनेशन परकुलेशन का मैं आपको बोलना चाहूँगा परकुलेशन क्या है। ये मोस्टली परकुलेशन एक एक्सट्रैक्शन प्रोसेस का ही पार्ट है, जिसमें हम लोग क्या कर रहे थे, लिक्विड को स्लोली मूव कर रहे थे on the drug component. Okay, drug component के ऊपर लिक्विड हम लोग सॉल्वेंट आप बोल सकते हो, तो सॉल्वेंट हम लोग इनपुट करता है ड्रग ड्रग कंपोनेंट के ऊपर, और वो स्लोली स्लोली टाइनी होल से क्या होता है, एक्सट्रैक्शन होता है और आपको नीचे कलेक्ट होता है आपका एक्सट्रैक्शन पार्ट। तो यहाँ पे हम लोग ड्रग मॉलिक्यूल से कोई केमिकल को एक्सट्रैक्शन करवा रहे हैं, उसी मेथड को हम परकुलेशन बोलते हैं। ओके, और एक ऐसा वेसल्स में, ये एक ऐसे वेसल में होता है जहाँ पे आपको नीचे कलेक्ट होता है कम्प्लीटली आपका एक्सट्रैक्शन केमिकल। तो ये आपका कम्प्लीटली परकुलेशन प्रोसेस था, जिसमें आपने एक वेसल में सॉल्वेंट भी रखा था, ड्रग कंपोनेंट भी रखा था, ओके, फिल्टर भी रखा है आपने, और यहाँ पे एंड में आपको एक एक्सट्रैक्शन केमिकल मिल रहा है परकुलेशन प्रोसेस में, जहाँ पे आप उसको वेरियस पर्पज़ के लिए यूज़ कर सकते हो।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में आपको दिया give the characteristics of the ideal container and closure. आप मार्केट में देखते रहोगे सिरप, सिरप कैसा एक कंटेनर फॉर्म में होता है और ऊपर एक क्लोजर लगा हुआ था, होता है। तो आप चाहोगे कि आपका आइडियल कंटेनर और क्लोजर किस तरीके का हो, तो ये इस तरीके का होना चाहिए कि वो कोई भी अंदर का मेडिकामेंट है और हमारा जो कंटेनर है वो एक दूसरे के बीच में रिएक्शन ना करे। ओके, क्लोजर प्रॉपर क्लोजर अगर किसी मटेरियल का बना हुआ है तो वो किस, वो अंदर के कंपोनेंट के साथ रिएक्शन ना करे। तो ऐसे बहुत सारे आइडियल कंटेनर की रिक्वायरमेंट्स है जो आपको इसके अंदर लिखनी है। ओके, जहाँ पे कंटेनर और क्लोजर एक आइडियल हो जो आप मार्केट में यूज़ कर सको उसको। ओके, उनकी कैरेक्टरिस्टिक और उनके प्रिंसिपल्स के बारे में आपको यहाँ पे डिस्कस करना है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में। क्वेश्चन नंबर थर्टीन जो आपको दिया, give the construction and working of Silverson mixture and planetary mixture. यहाँ पे आपको सिल्वर्सन मिक्सचर और प्लानिटरी मिक्सचर के बारे में आपको यहाँ पे डिस्कशन करना है। Okay, Silverson mixture and planetary mixture नाम से समझ में आ रहा है कि हम यहाँ पे कुछ मिक्स कर रहे हैं। ओके, डिफरेंट डिफरेंट मेथड है फॉर मिक्सिंग पर्पस, होमोजेनाइजेशन भी बोलते हैं इसको मिक्सिंग करने के लिए। ओके, आप देखोगे, आप इसमें देखोगे किस तरीके से हम लोग मटेरियल्स को यहाँ पे कम्प्लीटली मिक्स करवा रहे। ओके, एक मटेरियल को दूसरे मटेरियल के साथ। तो सिल्वरसन मिक्सचर में प्लानिटरी मिक्सचर में आपको कंप्लीट उसका कंस्ट्रक्शन एंड वर्किंग लिखना है कि हम लोग किस तरीके से मिक्सिंग करवा रहे हैं दो मटेरियल को एक साथ में। ओके, दोनों एक दूसरे के साथ डाइल्यूट हो जाए कंप्लीटली। इसकी वजह से हम लोगों ने silver mixture, Silverson mixture and planetary mixture को यहाँ पे डिस्कस करना है कंस्ट्रक्शन और वर्किंग के साथ। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में आप देखोगे कि मेंशन करना आपको difference between active and passive immunization. Active और पैसिव इम्यूनाइजेशन क्या होता है, जैसे आपने एक्टिव इम्यूनिटी देखा होगा, पैसिव इम्यूनिटी देखा होगा, that is nothing but active and passive immunization. तो आप देखते हो कि पैसिव जो होता है वो हम लोग आउटसाइड ऑफ द बॉडी से हम लोग को उसको हमको कलेक्ट होता है। वही एक्टिव जो आप इम्यूनिटी देखते हो वो इनसाइड द बॉडी ही डेवलप होता है एंटीबॉडीज़ के फॉर्म में। तो पैसिव जो होता है वो प्रोटेक्शन उसका जो होता है फास्ट होता है। ओके, और लास्ट लॉन्ग होता है, sorry last only few time तक ही वो लास्ट, मतलब उसका जो असर होता है वो uh, उसका जो काम इम्यूनिटी का काम है वो थोड़े टाइम के लिए ही होता है। ओके, वही जब हम एक्टिव इम्यूनिटी की बात करेंगे तो ये टाइम लेता है थोड़ा, ओके, प्रोटेक्शन करवाने में, बट लेकिन लॉन्ग लास्टिंग होता है, लंबे समय तक ये uh, अंदर प्रेजेंट होता है। तो passive immunity and active immunity they are the two immunization, जहाँ पे इधर आपको डिफ्रेंशिएशन देना है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन के ए में। देन बी में आप देखोगे आपको डिस्क्राइब करना है method of preparation of diphtheria antitoxin. और यहाँ पे हम लोग एक एंटीटॉक्सिन प्रिपेयर करेंगे और जिसका नाम है डिप्थेरिया एंटीटॉक्सिन। तो यहाँ पे डिप्थेरिया भी कोई भी कंडीशन डेवलप होती है तो आप अपना डिप्थेरिया एंटीटॉक्सिन डेवलप करते हैं फ्रॉम द हॉर्स के वेन से। ओके, तो ये पूरा मेथड है जिसमें आपको कम्प्लीटली प्रिपरेशन लिखना है कि डिप्थेरिया एंटीटॉक्सिन में हम लोग किस तरीके से डिप्थेरिया को किल, डिप्थेरिया को एंड करने के लिए हम हॉर्स की वेन से कलेक्ट करते हैं ब्लड, वो जो हमारे एंटीबॉडीज़ के फॉर्म में होता है और हमारा एंटीटॉक्सिन कहलाता है, जो हम लोग पर्टिकुलर पेशेंट में देते हैं वो is suffering from diphtheria.
क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन जो आपको दिया है, classify the tablet according to route of administration. आपको टैबलेट को क्लासीफाई करना है कि आप उसको जो रूट से आप प्रोवाइड करते हो, सबसे बेस्ट जो रूट होता है टैबलेट को प्रोवाइड करने का वो है ओरल रूट। ओके, और ओरल रूट सबसे कन्वीनियंट होता है, इकोनॉमिकल होता है। ओके, और यहाँ पे जो आप जब ओरल रूट से आप जब टैबलेट कंज्यूम करते हो तो यहाँ पे आपको आ, कोई स्पेशल पर्सन की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। तो ये सारे चीज़ आपको क्लासिफिकेशन ऑफ टैबलेट में आपको लिखना, उसके रूट्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में यहाँ पे डिस्कस करना है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आपको दिया, give the difference between soft gelatin capsule and hard gelatin capsule. यहाँ पे आपको सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल के बारे में बताना है कि किस तरीके से सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल प्रिपेयर्ड होते हैं, और यहाँ पे आपको हार्ड जिलेटिन कैप्सूल के बारे में भी बताना है कि यहाँ पे हार्ड जिलेटिन कैप्सूल किस तरीके के किस तरीके से प्रिपेयर्ड होते हैं। तो उनके डिफ्रेंशिएशन आपको पता चल जाएगा सॉफ्ट जिलेटिन किस तरीके से कैप्सूल डेवलप होता है और हार्ड जिलेटिन कैप्सूल किस तरीके से आपको डेवलप हो रहा है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन जो आपको दिया है, write a note on filter aid and explain the filter press. यहाँ पे आप फिल्टर एड्स के बारे में लिखोगे, फिल्टर एड्स क्या होते हैं, ओके, जो फिल्ट्रेशन में आप यूज़ करते हो फिल्टर एड्स को, जो कि फिल्ट्रेशन इंप्रूव करते हैं आपका। और यहाँ पे आप फिल्टर प्रेस भी देखोगे जो कि एक इक्विपमेंट है जिसमें हम ये देखते हैं कि किस तरीके से हम लोग फिल्ट्रेशन करवा सकते हैं बाय प्रेसिंग मेथड। ओके, तो यहाँ पे हम लोग कम्प्लीटली इसमें डिस्कस करेंगे फिल्टर एड के बारे में और एक्सप्लेन भी करेंगे with neat and able diagram. उसके एडवांटेजेस भी हम लिखे किस तरीके से फिल्टर प्रेस होता है जो कि फिल्ट्रेशन के प्रोसेस को बताता है। ओके, तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में आप फिल्टर एड और फिल्टर प्रेस के बारे में डिस्कस करोगे। क्वेश्चन नंबर एटीन जो आपको दिया है, कुछ नोट दिए हुए, write a note on colloidal mill, freeze drying, evaporating pan, tray dryer. तो ये डिफरेंट डिफरेंट मेथड है जहाँ पे आप डिस्कस करोगे कि कोलाइडल मिल क्या होता है। कोलाइडल मिल जो होता है वो ड्रॉपलेट साइज हम ड्रॉपलेट साइज में कन्वर्जन करते हैं इन इमल्शंस। ओके, छोटे छोटे ग्लो बड़े बड़े ग्लोब्यूल्स जो हो गए वो छोटे छोटे ग्लोब्यूल्स में हम कन्वर्जन करवाते हैं। कोलोइडल मिल में ड्रॉपलेट साइज फॉर्म में हम इसमें कन्वर्जन कराते हैं स्टेटर और रोटर के हेल्प से। फ्रीज ड्राइंग में हम देखिए कि हम वाटर रिमूव कर रहे हैं इस प्रोसेस में। ओके, क्योंकि यहाँ पे शेल्फ लाइफ अच्छी हो जाए कोई भी ड्रग कंपोनेंट की, तो यहाँ पे हम लोग वाटर को रिमूव करते हैं कम्प्लीटली। ओके, ताकि उसकी शेल्फ लाइफ थोड़ी सी अच्छी हो जाए, इसलिए हम लोग फ्रेश ड्राइंग फ्रीज ड्राइंग कराते हैं। ओके, फ्रीजिंग मेथड से, और वहाँ पे कम्प्लीटली ड्राइंग ड्राइंग करके हम लोग वहाँ पे वाटर को रिमूव करते हैं। यहाँ पे आपको नेक्स्ट एवापोरेटिंग पैन दिया हुआ है। ओके, तो एवापोरेटिंग पैन में हम लोग क्या करते हैं, लिक्विड को कन्वर्ट करते हैं गैस में। Okay, for the on the surface of your pan, वहाँ पे हम लोग लिक्विड को रखते हैं तो वहाँ पे कम्प्लीटली लिक्विड गैसियस स्टेट में कन्वर्ट हो जाता है। वहाँ पे वो मेथड आपको इवापोरेटिंग पैन, इवापोरेटिंग पैन का आपको डिस्कस करना है नोट के अंदर। नेक्स्ट ये आपको ट्रे ड्रायर, ट्रे ड्रायर आप देखोगे एक ऐसा इक्विपमेंट है जिसके अंदर हम लोग ट्रे के अंदर हम लोग ड्रग कंपोनेंट को रखते हैं और साथ में साइड से हम लोग ड्राई गैस को हम लोग इनपुट कर इनपुट करते हैं यहाँ पे, जहाँ पे कम्प्लीटली ड्राई हो जाते हैं अंदर के जो क्रूड ड्रग मॉलिक्यूल्स हो गए। ओके, अगर कोई भी वेट होगा तो वहाँ पे कम्प्लीटली ड्राई करवा देगा। आप अगर ट्रे ड्रायर अगर आप इक्विपमेंट में रखते हो तो। तो ये था आपका नोट ऑन ट्रे ड्रायर, जहाँ पे आपको डिस्कशन करना है with neat and label diagram of colloidal mill, freeze drying, evaporating pan और ट्रे ड्रायर। यहाँ पे आपको हर एक कोई भी क्वेश्चन में बात ध्यान में रखना कि आपको diagram बहुत ज़रूरी है, इंपॉर्टेंट है बनाना। विदाउट diagram आप कोई भी क्वेश्चन को अच्छे से एक्सप्लेन नहीं कर पाओगे। ओके, तो आप diagram यहाँ पे नहीं दिए हुए, लेकिन आपको यहाँ पे diagram से ही हेल्प से आपको सारी चीज़ें डिस्कस करनी है। ओके, उसके कंपोनेंट के बारे में लिखना है। एक्चुअल में वो क्वेश्चन जो आपको ट्रे ड्रायर पूछा है, फ्रीज ड्राइंग पूछा है, तो उसके बारे में पहले बताइए आपके फ्रीज ड्राइंग जो होता है वो वाटर रिमूवल करता है, okay, from the crude drug. Okay, क्यों करा रहे हैं? क्योंकि उसकी शेल्फ लाइफ अच्छी हो जाए। ओके, तो ये सारी चीज़ें आपको डिस्कस करनी है इनिशियली। देन आप diagram ड्रॉ करिए, उसका कंस्ट्रक्शन वर्किंग बताइए कि किस तरीके से वो वर्क कर रहा है। क्वेश्चन नंबर 19 जो आपको दिया है, state the different grade of powder and explain cyclone separator. यहाँ पे आपको साइक्लोन सेपरेटर के बारे में बताना है कि साइक्लोन सेपरेटर क्या होते हैं। आपको ग्रेडिंग ऑफ पाउडर भी बताना है, जैसे कि fine powder, very fine powder, coarse powder. तो ये सारे आपको ग्रेड्स ऑफ पाउडर के बारे में डिस्कशन करना है। साइक्लोन सेपरेटर में आप देखोगे कि किस तरीके से हम लोग यहाँ पे सेपरेशन कर रहे हैं, ओके, सॉलिड को लिक्विड से। तो यहाँ पे साइक्लोन सेपरेटर में विद सेंट्रीफ्यूगल फोर्स हम सेपरेशन करते हैं सॉलिड को लिक्विड से। तो यहाँ पे ये भी सेपरेशन मेथड में आता है। ओके, यहाँ पे हम लोग अलग अलग करें लिक्विड को और सॉलिड को। तो ये सारी चीज़ें आपको साइक्लोन सेपरेटर में डिस्कशन करनी है। आप आप diagram भी बना सक बनाना है आपको यहाँ पे साइक्लोन सेपरेटर में, उसको अच्छे से एक्सप्लेन करना है। क्वेश्चन नंबर 20 में आपको दिया how will you prepare 300 ml of 45% weight by volume by volume alcohol from 90% volume by volume alcohol and 70% by volume by volume alcohol. तो यहाँ पे आपको preparation करना 300 ml 45% volume by volume alcohol 90% और 70% से। ओके, तो यहाँ पे एलिगेशन मेथड आप इनपुट इनपुट करते हो। ओके, एलिगेशन आप मेथड इनपुट करते हो जिसमें आप लोग जो उसको फाइंड करना आप बीच में लिखिए। ओके, और जिसका आपको दिया है वो साइड में लिखिए। इस तरीके से 90 माइनस फोर्टी फाइव, सेवेंटी माइनस फोर्टी फाइव, हाँ, इस तरीके से आप एलिगेशन मेथड इनपुट करते हो। तो ये एलिगेशन मेथड से आप थ्री हंड्रेड एम एल और forty five percent volume by volume आप प्रिपेयर कर सकते हो अल्कोहल। ओके, सो ये था आपका क्वेश्चन नंबर 20 जो सम के फॉर्म में आपको आएगा। और ये, ये सारे क्वेश्चन है Top-20 के form for specially for the old syllabus. तो ये सारे क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पर डायग्राम्स बहुत इंपॉर्टेंट है।